अब भी हम हैं माली घोरी दुधली में और हम जा रहे हैं माद्यंतेश्वरी मंदिर माली घोरी दुधली में तो चलिए चलते हैं माद्यंतेश्वरी मंदिर में और वहां जाकर दर्शन करते हैं दंतेश्वरी माता के तो चलिए चलते हैं झाल झाल आज मैं आए हूँ माद्यंतेश्वरी मंदिर माली घरी में तो चलिए मैं आपको माद्यंतेश्वरी के दर्संक्रात हूँ फाइनली हम पहुँच चुके हैं माद्यंतेश्वरी मंदिर माली घरी घरी में जैसे के आप अभी देख पा रहे हैं या माद्यंतेश्वरी माली घरी मंदिर के दर्संक्रात हूँ कुछ इस त्रह से बना हुवा है प्रवेसद्वार। अब हम मादंतेश्वरी मंदीर के अंदर आ चुके हैं अब आप देख सकते हैं मादंतेश्वरी का मंदीर की अदर करने आ रहे हैं। आज माली घोरी का मंडाई है, इसी वज़ा से आज मा दंतेश्वरी मंदीर का दर्बार खुला हुआ है, कहा जाता है कि इस मंदीर में महिलाओं का प्रवेस वरजित होता है, साल में एक ही दिन जब माली घोरी का मंडाई होता है, उसी दिन इस मंदीर में महिलाओं को प्रवे और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह मादन देश्वरी मंदीर का प्रवेश द्वार बना हुआ है तो चलिए अब हम मंदीर के अंदर प्रवेश करते हैं जै मादन देश्वरी यहाँ पर देख सकते हैं एक और प्रवेश द्वार बना हुआ है तो चलिए अब हम मंदीर के अंदर प्रवेस करते हैं अब हम मंदीर के अंदर आ चुके हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आप सितला माता के दर्शन कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे मननत घोड़े चड़ाए गए हैं इन मन्नाद घोड़ा को आप अच्छे से देख सकते हैं अब आप मंदीर के अंदर का नजारा देख सकते हैं ये मंदीर के अंदर का नजारा कुछ इस तरह से हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे मन्नाद घोड़े दिखाई दे रहोंगे और यहां पर देख सकते हैं यहां पर माद धंतेश्वरी का प्रवेजद्वार बना हुआ है लोग अभी माद धंतेश्वरी के दरसन करने के लिए यहां पर लाइन लगे हुए हैं यहां पर देख सकते हैं यह दंतेश्वरी मंदीर का प्रवेजद्वार है अब हम मादंतेश्वरी मंदीर के अंदर आ चुके हैं अब आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर भी सर्धालों का ताता लगा हुआ है अब आप मादंतेश्वरी के दर्सन कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह मादंतेश्वरी की मुर्ती बनी हुई है और यहाँ पर देख सकते हैं सरधालूगर्द नारियल चड़ाय हुए है और यहाँ पर बहुत सारी पूजा समागरी भी चड़ाय गई है आप देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह मादेंतेस्वरी का दर्बार है कुछ इस तरह से माधन तेश्वरी का दर्बार आप अभी देख पा रहोंगे यहाँ पर एक माता की और मुर्ती बनी हुई है अब आप यहाँ का नजारा देख सकते हैं मैं आपको यहाँ का नजारा अच्छे से दिखा देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सद्धालों का भी लगा हुआ है यहाँ पर भी देख सकते हैं एक और भगवान है जहाँ पर महिलाएं भी पूजा कर रही है अब हम मंदीर के बाहर आ चुके हैं तो चलिए अब हम यहाँ से थोड़ा आगे चलते हैं और आगे जाकर भगवान जी के दर्सन करते हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी एक और भगवान है यहाँ पर भी महिलाएं पूजा कर रही है अब आप यहाँ से मंदीर के बाहर करना जारा देख सकते हैं यहाँ से मंदीर के बाहर करना जारा कुछ इस तरह से है अभी आप देख सकते हैं यहाँ सर्धानू का आना जाना अभी भी लगा हुआ है तो चलिए अब हम मंदीर से बाहर की ओर चलते हैं अब हम धीरे-धीरे करके मंदीर से बाहर की ओर जा रहे हैं अब हम मंदीर के बाहर आ चुके हैं अब आप मंदीर के बाहर का नजारा देख सकते हैं ये मंदीर के बाहर का नजारा है तो चलिए चलते हैं वापस और मिलते हैं नेश्ट वीडियो में अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेश्ट यूडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक क्या है चैनलius नेश्ट बाई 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 टेक करना झीज़ प